नमस्कार दोस्तों, भाई स्वागत है आपको राजू के ब्लॉग में। भाई कल का ipl साला समझ में नहीं आया। क्लासन को नहीं चलने दिया, ठीक है, मार्करम को नहीं चलने दिया, ठीक है, फिर उसको ट्रेविस हेड को नहीं चलने दिया, वाह, फिर अभिषेक भी नहीं चला, लेकिन साला स्कोर एक सौ बिरासी हो गया। वाह, अगर ये चारों में से कोई एक और चल जाता तब स्कोर की क्या हाल हो जाती, स्कोर तो ढाई सौ के पार पहुँच जाता। ये है ipl की खूबसूरती। यहाँ चारों जो दिग्गज बल्लेबाज थे वो बिल्कुल ही नहीं चल पाए, और चारों दिग्गज बल्लेबाज नहीं चल पाए जिसके कारण स्कोर ऐसा लग रहा था कि बहुत लो स्कोर में सनराइजर क्लोज करेगी। लेकिन फिर अनकैप खिलाड़ी आते हैं नीतीश कुमार, जो कि 24 बॉल में 62 रन ठोक डालते हैं। भाई ipl की देन है जो बहुत ही अच्छे अच्छे लड़के सामने उभर कर आते हैं। नीतीश कुमार ने तो, अ, बॉलिंग भी किया और मेडन विकेट भी लिया। पहला विकेट ipl में एक ऐसा लड़का लेता है जो नेट प्रैक्टिस के लिए आया हुआ था, वो सनराइजर्स को बचाता है, 62 रन्स मारता है, एक विकेट भी लेता है। और क्या चाहिए ipl से हम लोगों को, क्या चाहिए इंडियन टीम के लिए अच्छे प्लेयर्स। ये है अनकैप खिलाड़ियों का जलवा। फिर उसके बाद आप देख लो पंजाब में भी वही हाल हुआ, जो शिखर धवन थे वो नहीं चला, सैम करन जो थे वो भी नहीं चला, जॉनी ब्रेस्टो तक नहीं चला, लेकिन फिर भी पंजाब क्या होती है, दो रनों से हारती है। कितने रनों से? दो रनों से। क्या शानदार खेला यार शशांक ने, क्या शानदार खेला यार अनुराग ने, बहुत ही शानदार खेला। वो लोग मैच छोड़ ही नहीं रहे थे, वो इतनी शानदार खेल रहे थे। अब आप इससे ही सोच लो कि दो ओवर में चाहिए थे पचास रन, लेकिन दो रन से हारते हैं। चलो ये भी हो गया, बट एक ओवर में चाहिए था उनतीस रन, लेकिन पंजाब कितने से हारती है, दो रनों से। मतलब क्या कहूँ यार, ये अनकैप खिलाड़ियों को ipl कितना अच्छा दे रही है। ये भाई ipl की ये खूबसूरती है। ipl बहुत शानदार है क्योंकि इससे इंडिया टीम को एक नए नए लड़कों, उभरते हुए चेहरों की पहचान होती है। और उभरते हुए चेहरे जो मेहनत कर रहे हैं, अ, काउंटी क्रिकेट या फिर, अ, रणजी ट्रॉफी या फिर कहीं भी खेलकर, रेलवे में कहीं भी, वो लड़के जब यहाँ इतने बड़े स्टेज पे आते हैं और परफॉर्म करते हैं तो उनकी कॉन्फिडेंस की क्या अहमियत होती लिए, अपने आप में कॉन्फिडेंस के लिए।
మీద అటాక్ చేసి ఏం కొట్టినారు సార్, పెచ్చ కొట్టుడు కొట్టిరు సార్. కొట్టిన వాళ్ళు చూడటానికి స్టైల్గా ఉన్నారు కానీ మాస్ ఊర్రా మాస్టర్.
तो सोचिए, वो लोग तो बस इस परफॉर्मेंस को देकर ही तो इन सब बातों से तो यही समझ में आता है कि भाई अनकैप खिलाड़ी बहुत मेहनत कर रहे हैं और अनकैप खिलाड़ियों को और भी ज़्यादा मौके देने चाहिए, जिससे हमारा ipl तो बहुत बेहतर होगा ही, साथ में हमारे इंडियन टीम की जो स्ट्रेंथ होगी, बेंच स्ट्रेंथ इतनी शानदार हो जाएगी जो कल हो के ए बी सी टीम भी अगर किसी टीम के साथ लड़ने जाए ना तो वो विन करके आए। सो बहुत अच्छा है। सभी मैचों में कोई ना कोई एक अनकैप खिलाड़ी ऐसा होता है जो उभर कर आता है और बहुत ही अच्छा खेलता है। सो इसके लिए ipl को वेरी वेरी थैंक यू, जो कि इंडियन टीम को इतनी अच्छी एक बेंच स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ दे रहा है और बहुत ज़्यादा देगा। मतलब ऐसा लग रहा है ना कि, अ, एकदम बेंच स्ट्रेंथ को मजबूत करने के लिए ही ये ipl चालू हुआ है और ipl बेंच स्ट्रेंथ को ही मजबूत करता है। अक्सर ipl से बड़े-बड़े खिलाड़ी निकले हैं। आज आप जो भी बड़े-बड़े खिलाड़ियों का नाम देख लो, शुभमन गिल हो गया या फिर रिंकू सिंह हो गया, सारे ipl से ही उभर के आए हैं और ipl ने ही इंडियन टीम को बहुत अच्छे खिलाड़ी दिया है, जो कि सोचने पर मजबूर कर दिया है कि भाई ipl ipl है। धन्यवाद दोस्तों।